अस्सलामुअलैकुम, सभी लोगों को मलिका का बहुत बहुत सलाम। Welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही हेल्दी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो मैं बनाने वाली हूँ प्रोटीन लड्डू। बाजरे के आटे के साथ मैं आप लोगों को बताऊँगी कि आप कैसे कम इंग्रेडिएंट्स में ये लड्डू बना सकते हैं और काफ़ी हेल्दी होंगे आपकी बॉडी के लिए। तो जो डाइटिंग कर रहे हैं उनके लिए तो ये ट्रेजर है। तो बिना टाइम वेस्ट किए यहाँ पर मैं आप लोगों के साथ रेसिपी शेयर कर दूँ। तो यहाँ पर मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं। मैंने काजू, बादाम और खसखस लिया है। आप लोग चाहे तो मखाना, पिस्ता और भी बहुत सारे जो हैं ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। यहाँ पर मैं गुड़ ले ले रही हूँ। तो शुगर आप लोग इस्तेमाल कर ले, लेकिन अगर शुगर डालेंगे तो वह हेल्दी नहीं होगा। तो मैं यहाँ पर गुड़ इस्तेमाल कर रही हूँ। ये अब्बू गाँव से लेके आए थे, बहुत ही अच्छा होता है। शुगर को आप स्किप करें। और यहाँ पर मैंने ये एक कप भर के जो है गुड़ ले लिया है। हालांकि एक कप भी बहुत ज़्यादा ही था, तो आप लोग हाफ़ कप के करीब जो है इस्तेमाल कर ले। जिस जितने क्वांटिटी में मैं बना रही हूँ उतने क्वांटिटी के लिए तो आपको हाफ़ कप ही गुड़ लगेगा, उससे ज़्यादा नहीं। तो यहाँ पर मैंने गुड़ को अच्छे से क्रश कर लिया है और इसमें मैं पानी डाल के इसे गला लूँगी। जो जो लोग डाइटिंग करना चालू किए हैं और वर्कआउट करने लगे हैं, मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना, क्योंकि मैं भी जो है सोच रही हूँ डाइटिंग करने का। तो एक साइड मैंने गुड़ को रख दिया है गलने के लिए और यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स को मैं लो फ्लेम पे रोस्ट कर रही थी, हाई फ्लेम पे नहीं करना वरना जल जाएंगे। और उसे कीप स्टेयर करें, आप चलाते रहें। और खसखस अगर आप डाल रहे हैं तो उसे बाद में डालना, मैंने यहाँ पर पहले डाल दिया था, आप बाद में भी डालेंगे तब भी कोई बात नहीं है, क्योंकि खसखस जो है बहुत जल्दी जो है रोस्ट हो जाता है। यहाँ पर मैंने एक चम्मच भर के घी डाल दिया है। उसके बाद मैं इसमें दो कप के करीब बाजरे का आटा ले रही हूँ। अगर आपके पास बाजरे का आटा नहीं है तो आप नॉर्मल वाला गेहूँ का भी आटा इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी हेल्दी होता है। तो इसको मैं अच्छे से जो है रोस्ट कर लूँगी, खुशबू आने लगे और उसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो जाए। यहाँ पर गुड़ का पानी जो है रेडी है। बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा मुझे इसे बनाने में और ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगी। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, इसको बनाने में बिल्कुल भी बर्तन नहीं निकले ज़्यादा। तो मैं तो बहुत खुश थी क्योंकि ज़्यादा काम नहीं करना पड़ा और अच्छे से लड्डू भी तैयार हो गए। यहाँ पर मैं ड्राई फ्रूट्स को पीस रही हूँ, तो मैंने इन्हें रफली पीसा है, ज़्यादा बारीक नहीं किया है, जिससे कि वो दाने दाने आए तो वो खाने में बहुत अच्छा लगता है। जो लोग ड्राई फ्रूट ज़्यादा पसंद नहीं करते वो पाउडर भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आस्तीन ऊपर कर लूँगी और इसको जो है ज़्यादा ठंडा ना करें आप, ये हल्का सा गर्म होना चाहिए। इसको अच्छे से मिक्स कर ले जैसे मैं कर रही हूँ। और ये जो गुड़ का पानी है ये भी ज़्यादा ठंडा नहीं होना चाहिए, सब कुछ वार्म होना चाहिए, ज़्यादा ठंडा ना हो, ज़्यादा गर्म ना हो। फिर इसके बाद मैंने इसमें देखिए कितना सा पानी डाला है गुड़ का, ज़्यादा नहीं यूज़ हुआ। और मीठा भी ये अच्छा था, ज़्यादा मीठा भी नहीं था, तो खाने में भी जो है अच्छा लग रहा था, हैवी नहीं लग रहा था। और सबसे ज़्यादा खासियत इस लड्डू की है कि ये ज़्यादा हैवी नहीं लगता है, तो इसलिए मेरे घर में सभी लोगों ने इसे बहुत अच्छे से खाया है।
बिना कोई नाटक किए। तो यहाँ पर मैं छोटे छोटे से लड्डू बना लूँगी। तो यहाँ पर फाइनली हमारे गुड़ के और बाजरे के आटे के लड्डू रेडी हैं। healthy ladoo, इसको मैं इस प्लास्टिक वाले कंटेनर में स्टोर कर लूँगी। तो सबसे पहले मैंने अम्मी को टेस्ट कराया और अम्मी ने कहा कि तुम्हें और बनाना चाहिए था, ये तो काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। तो घर में सबको बहुत अच्छे लगे मेरे हाथ के बनाए हुए प्यारे से लड्डू। तो अपनी तारीफ़ कम करते हुए अब हम आगे बढ़ते हैं अपने व्लॉग में। तो ये सब करने के बाद शाम के वक्त हम चले गए थे shopping करने। अप्पी का बर्थडे था तो उसके लिए हम लोगों ने कुछ भी गिफ्ट नहीं लिया था। हम अप्पी को साथ में लेके गए थे गिफ्ट लेने। तो अप्पी के बर्थडे की एक दिन पहले हम रात में गए थे, जिस दिन हम डिनर पे गए थे उसके एक दिन पहले। तो यहाँ पर ये देखिए कितनी ज़्यादा ट्रैफिक है, पूरे ब्रिज पे ये ट्रैफिक ही थी। एक घंटा तो हम ट्रैफिक में ही थे। तो जब हम वहाँ पहुँचे तो सारी दुकानें, आधी से ज़्यादा दुकानें तो बंद हो गई थी। तो जो जो मिला हम ले लिए हैं। मैं अपने नेक्स्ट व्लॉग में आप लोगों को ज़रूर शेयर करके बताऊंगी कि मैंने क्या-क्या लिया और अप्पी को क्या-क्या गिफ्ट दिया हम लोगों ने। तो यहाँ पर हम लोगों ने तंदूरी और ये, अ, मुरादाबादी पुलाव खा रहे हैं। तो हम बांद्रा लिंकिंग रोड गए थे और यहाँ पर मैं अपनी फेवरेट लस्सी पी रही हूँ। बाकी तो मैंने कुछ नहीं खाया क्योंकि ऑलरेडी मैं लड्डू खा के फुल थी और बहुत ज़्यादा खुश भी थी। ज़्यादा देर रुके नहीं हम लोग वहाँ पर, हम लोग जल्दी से shopping करके निकल गए थे क्योंकि बारिश भी चालू होने लगी थी। तो मेरे व्लॉग को एंड तक देखने के लिए बहुत शुक्रिया। तब तक के लिए stay tune, don't forget to like, share, comment and subscribe. अल्लाह हाफिज़।